नमस्कार, Capital TV का खास शो महाराष्ट्र फाइल्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। किसी भी पार्टी की पहचान उसका नाम और उसका निशान होता है, लेकिन शिवसेना अपनी पहचान और निशान के संकट से जूझ रही है। महाराष्ट्र में शिवसेना पर कब्जे की लड़ाई के बीच चुनाव आयोग ने पार्टी के सिंबल को फ्रीज कर दिया, मगर सवाल यह है कि आने वाले चुनाव में शिंदे गुट और उद्धव गुट की शिवसेना के निशान क्या होंगे, वो किस पहचान से चुनाव में उतरेंगे। हालांकि लंबी चर्चा मंथन के बाद Eknath Shinde और Uddhav Thackeray गुट ने अपनी अपनी पार्टी के नाम और चुनाव चिन्ह चुनाव आयोग को सौंप दिए हैं। पर इसी बीच शिवसेना के नाम और सिंबल को लेकर चल रही दोनों गुटों की लड़ाई अब दिल्ली हाईकोर्ट पहुंच गई है। Uddhav Thackeray दल ने दिल्ली हाईकोर्ट में चुनाव आयोग के खिलाफ याचिका दायर की है। तो सिंबल की लड़ाई कैसे महाराष्ट्र की राजनीति पर हाई है, इस लड़ाई का अंत क्या होगा, आज इसी पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सिंबल की लड़ाई को लेकर अब तो Uddhav Thackeray ने एक याचिका भी दिल्ली हाईकोर्ट में दाखिल कर दी है, अब आगे क्या होगा?
देखिए, ये हाई कोर्ट में याचिका दायर करना शिवसेना के जो नए गुट हैं, Uddhav Thackeray के गुट, इनके लिए एक और बड़ी इनकी गलती मानी जा सकती है, क्योंकि जिसका फैसला पहले ही सुप्रीम कोर्ट कर चुका है उस पर सिर्फ और सिर्फ सांकेतिक तौर पर आप विरोध दर्ज करने के लिए फिर से हाई कोर्ट जा रहे हैं। ये पहले सुप्रीम कोर्ट गए थे किस बात के लिए कि सिंबल की लड़ाई जो है शिवसेना के अंदर, वो चुनाव आयोग उसका फैसला न कर पाए, अभी उस पर सुनवाई ही न हो।
अब कह रहे हैं कि सिंबल फ्रीज करना गलत है।
अब सिंबल फ्रीज करना गलत है, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया नहीं भाई ये चुनाव आयोग का ही काम है, चुनाव आयोग को ही इस पर फैसला करना है। अब चुनाव आयोग के पास जब ये अधिकार मिल गया, सुप्रीम कोर्ट ने हरी झंडी दिखा दी, उसके बाद चुनाव आयोग ने फिर से शुरुआत की, दोनों को बोला कि भाई अपना अपना दस्तावेज दे दे। अगर उसी समय से जो दस दिन के करीब हो गया, शुरुआती दौर से ही शिवसेना में दोनों गुट जो थे, जिसमें Eknath Shinde ने इनिशिएटिव लिया था, Eknath Shinde ने अपने दस्तावेज पहले ही सौंप दिए थे, क्योंकि उनके पास सबूत हैं इस बात के कि मेजोरिटी है जो Eknath Shinde के पास है, चालीस विधायक हैं, सांसद हैं बारह बारह, तो इतने लोग जब हैं तो उसके बाद रिप्रेजेंटेशन के स्तर पर और संगठन के स्तर पर भी जो लगातार बीएमसी के कई जो कारपोरेटर हैं, पहले के कारपोरेटर रहे हैं, ठाणे के हैं, तो उसके बाद Mumbai के बाहर भी महाराष्ट्र के अंदर जिला इकाई के कई मेंबर जो हैं पहले ही शिंदे गुट में शामिल हो चुके थे। सबका नाम पता, संगठन में उनके जो ओहदे हैं वो सारे दस्तावेज वो पहले सौंप चुके हैं। अब Uddhav Thackeray को बार-बार कहा जा रहा है डेट पर डेट ले ले, ले रहे हैं, आगे टरकाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे स्थिति में ये प्रक्रिया जो है, कानूनी प्रक्रिया, कानूनी जो तरीके हैं वही अपनाया जा सकता है। ये Uddhav Thackeray को समझना चाहिए, क्योंकि पहली बार तो ये हुआ नहीं है कि शिवसेना में पहली बार जो विवाद हुई है, ये चुनावी इतिहास में या भारतीय राजनीति के इतिहास में पहली घटना है जिस पर चुनाव आयोग को स्टडी करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि ऐसी पहली घटना आ गई है तो इसका समाधान क्या हो सकता है। ये तो सालों से चल रहा है। कांग्रेस का विभाजन हुआ दो दो तीन तीन बार, अलग अलग पार्टियों का विभाजन हुआ, जनता पार्टी से फिर कितनी पार्टियां बन चुकी है अभी। जब इंदिरा गांधी के खिलाफ जब जेपी मूवमेंट चला था उस समय सारी पार्टियों ने उसमें विलय कर लिया था, उसके बाद अलग अलग पार्टियां बनी, जनसंघ से भारतीय जनता पार्टी बन गई, कम्युनिस्ट पार्टी का विभाजन हुआ, सीपीआईएम, सीपीआई और उसके बाद सीपीआईएमएल की कितनी पार्टियां बनी हैं। तो सारी पार्टियों को जब टूट फूट के समय ये नियम कानून लागू होते हैं, हाल फिलहाल में एआईआईडीएमके के खिलाफ हुआ, उसके पर जो हाल फिलहाल में बिल्कुल सेम कंडीशन लोक जनशक्ति पार्टी के अंदर हुआ। यही स्थिति थी पशुपतिनाथ पारस और चिराग पासवान के बीच। वहां भी उपचुनाव होना था, दो सीटों पर उपचुनाव से पहले ये दावेदारी की गई थी, भाई हमें सिंबल दो, हमें सिंबल दो। दोनों स्पष्ट नहीं कर पाए कि किनके पास बहुमत है, तो ऐसी स्थिति में उपचुनाव के लिए वहां टेम्प्रोरी व्यवस्था की गई, फ्रीज कर दिया गया और दोनों को अलग-अलग सिंबल दिए गए। तो ये तो कंटिन्यूअस चीजें चल रही है, रोज कहीं न कहीं से चुनाव आयोग के सामने ऐसी संकट आ रहे हैं और ये इसका समाधान करता है। तो ऐसे में जब शिवसेना का मसला आया तो Uddhav Thackeray की बौखलाहट क्यों होनी चाहिए? Uddhav Thackeray को पता है कि चुनाव आयोग ऐसा ही करता है। ऐसा तो नहीं हुआ कि चुनाव आयोग ने, जैसा कि आरोप लगा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के इशारों पर काम कर रहा है, तो चुनाव आयोग ने ऐसा तो नहीं किया कि Eknath Shinde को सिंबल दे दे, जबकि अगर ऊपरी तौर पर एक सामान्य व्यक्ति भी देखेगा जो इन चीज़ों के बारे में जानता है, वो सामान्य व्यक्ति भी देखेगा तो Eknath Shinde का पलड़ा भारी है। अभी जो सामने दिखाई पड़ रहा है उसमें उनके इर्द गिर्द भी आप नहीं हैं। अगर 19-20 का अंतर हो तो कंफ्यूजन हो, यहाँ तो 80-20 का अंतर है। 55 में से 40 सीटें, 40 विधायक उनके पास, आपके पास 15 विधायक हैं। सांसद 18 में से 12 उनके पास, आपके पास 6 सांसद हैं। एक सांसद हैं जिनके मतलब वो आपके चुनाव चिन्ह पर नहीं लड़े, भले ही उन्नीस आप जोड़ देते हैं, लेकिन स्थितियाँ ऐसी है कि सब कुछ सामने दिखाई पड़ रहा है। उसके बाद भी चुनाव आयोग ने फैसला कानून के तहत ही लिया कि अभी जब तक दोनों के दस्तावेज सामने ना आ जाए, दोनों से क्वेरी ना हो जाए, ये ना देख ले, देख लिए जाए कि जालसाजी से कोई दस्तखत नहीं किया हुआ हो, संगठन का नेचर क्या है, संगठन में क्या-क्या है, पार्टी का संविधान का क्या कहना है, ये सारी चीज़ों पर जब तक गौर न कर लिया जाए और दोनों पक्ष अपने दस्तावेज न दे दें। जैसे कि Uddhav Thackeray सिर्फ जवाब दे रहे हैं, चुनाव आयोग सवाल करती है, चुनाव आयोग चेतावनी देती है, फिर भी चिट्ठी लिखकर उसका जवाब देते हैं, दस्तावेज नहीं देते। तो ऐसे में उपचुनाव के पहले क्या करना चाहिए? सिर्फ इस आधार पर कि Eknath Shinde और Uddhav Thackeray के बीच विवाद चल रहा है, Uddhav Thackeray बाला साहब ठाकरे के बेटे हैं तो इन्हीं को असली शिवसेना मान लिया जाए, ये तो हो नहीं सकता। तो फिर आप इतने परेशान क्यों हैं, फिर हाई कोर्ट क्यों जा रहे हैं इसी के फैसले पर, जबकि कुछ दिन पहले ही चुनाव आयोग ने ऐसे कई फैसले दिए हैं, उसको आधार तो देखिए। जब ऐसे फैसले लगातार आ रहे हैं तो हाई कोर्ट क्या आपके फेवर में फैसला आ जाएगा? तो सिर्फ मामले को कंट्रोवर्शियल बनाने और इसका भी एक इस्तेमाल करने का चुनाव में कि हमारे साथ बहुत गलत हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी हमारे साथ गलत कर रही है, इमोशनल प्ले कार्ड खेलने का तरीका है ये, और ये हाई कोर्ट में भी कुछ होने वाला नहीं है।
इमोशनल प्ले कार्ड खेलना। हालांकि उपचुनाव को देखते हुए Election Commission ने दोनों गुट की तरफ से जो दस्तावेज मांगे हैं वो तो सबमिट कर दिया गया है, सजेशन में नाम और लोगों का भी सजेशन दे दिया गया है, पर इसका इम्पैक्ट, इसका प्रभाव उपचुनाव में कितना पड़ेगा?
देखिए, अब तो Uddhav Thackeray के लिए लगभग उपचुनाव, अंधेरी ईस्ट का जो उपचुनाव है वो जीतना लगभग असंभव वाली बात है जैसा लग रहा है।
कैसे?
पहले तो इनकी हार जो हुई है, लगातार हार हुई है चुनाव आयोग में, और शिवसेना का अब नाम भी नहीं रहेगा उनके साथ, न चुनाव चिन्ह रहेगा। तो पहले से जो अंधेरी ईस्ट में जो चल रहा था, जो समीकरण थे और अब जो बनेंगे, दोनों में बहुत आसमान जमीन का अंतर हो गया है। पहले से भी समीकरण ऐसे नहीं थे कि पूरी तरह से शिवसेना की जीत वहां का दावा किया जा सकता था। पहले भी 2019 के चुनाव को देखिए, 2014 के चुनाव को देखिए, दोनों ही चुनावों में अंधेरी ईस्ट में भारतीय जनता पार्टी और जो अभी कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी ने अनाउंस किए हैं, उनकी बड़ी अहम भूमिका रही है। 2014 में शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी साथ में चुनाव नहीं लड़ी थी, दोनों अलग-अलग हो गए थे। उसके पीछे का रीजन भी यही था कि शिवसेना उस समय तक भाजपा को दबाए रखना चाहती थी, सीट ही देने के लिए तैयार नहीं थी कि विधानसभा में भी आपको सौ सीटें भी नहीं देंगे। नब्बे सीटों पर भी दोनों के बीच बातचीत चल रही थी, वो भी देने के लिए तैयार नहीं हुए। जबकि लोकसभा चुनाव के बाद लगातार भारतीय जनता पार्टी की जो स्थिति बदल रही है, बढ़ रही है, आधार बढ़ रहे हैं, तो वो तो किसी के साथ गठबंधन करने के लिए कोई भी पार्टी निगोशिएशन उसी तरह से करती है। तो ऐसे में उस समय 2014 के जो चुनाव हुए, भाजपा और शिवसेना ने अलग अलग लड़ा था। शिवसेना ने वही रमेश लटके को उम्मीदवार बनाया था, भारतीय जनता पार्टी ने यादव जी को, सुनील यादव को उम्मीदवार बनाया था। अब रमेश लटके भी नहीं है, सुनील यादव भी नहीं है, दोनों ही जो प्रत्याशी बने थे। उस समय भी शिवसेना से मात्र पाँच छः हजार वोट, सैंतालीस हजार, बावन हजार, यानी कि पाँच छः हजार वोटों का अंतर रहा था भारतीय जनता पार्टी का, जबकि वो एकजुट शिवसेना थी, रमेश लटके उसके उम्मीदवार थे और उस समय सिर्फ पाँच हजार वोटों का अंतर। उसके बाद 2019 में चुनाव हुआ, शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी दोनों एक साथ चुनाव लड़े, भाजपा ने उम्मीदवार नहीं उतारा। लेकिन उसके बाद भी अगर देखा जाए तो रमेश लटके के खिलाफ जो मुरजी पटेल खड़े थे, जो अभी भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं, वो निर्दलीय उम्मीदवार थे, फिर भी केवल सात हजार वोट से जीत हो पाई शिवसेना की, जबकि भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन भी था। ऐसा माना जाता है कि भाजपा के साथ शिवसेना का गठबंधन होने के बावजूद मुरजी पटेल को कहीं न कहीं जो अंदर खाने से वहां भाजपा के जो संगठन में थे, जो लोग कार्यकर्ता थे, वो उस समय Uddhav Thackeray के रवैये से थोड़े नाराज थे और इन लोगों के रवैये से नाराज होने के कारण उन लोगों ने मुरजी पटेल को भी समर्थन दिया था। अब पटेल हैं जो भाजपा के उम्मीदवार हैं, इस बार शिवसेना के अंदर अब खुद से पहले से विवाद है, रमेश लटके भी नहीं रहे, उनकी बीबी ऋतुजा लटके को टिकट दिया गया है। ये Uddhav Thackeray सोच रहे हैं कि उनके सहानुभूति के आधार पर उनको ज़्यादा समर्थन मिल जाएगा, लेकिन शिवसेना के अंदर दो गुट बने हुए हैं। अब Eknath Shinde भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं चुनाव मैदान में। अब ऐसे में Eknath Shinde का समर्थन भाजपा के उम्मीदवार को होगा। अगर चुनाव लड़ते भी हैं तो शिवसेना का वोट वो ले जाएंगे, दोनों के बीच जो चलेगा टसल। लेकिन भारतीय जनता पार्टी और मुरजी पटेल का अपना आधार अगर देखा जाए तो निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर इतनी ज़्यादा वोट लाना, केवल जीतने वाले उम्मीदवार से पाँच सात हज़ार वोट कम लाना, ये बड़ी बात होती है, बड़ी उपलब्धि होती है। तो ऐसे में पूरी तरह से समीकरण Andheri East का बदल चुका है और ऐसा लग रहा है कि शिवसेना का ये विवाद Uddhav Thackeray पर भारी पड़ने वाला है। पहले से कमज़ोर हो चुके हैं और अब जो सिंबल भी उन्हें नहीं रहेगा, उनके पास सिंबल भी नहीं है, पार्टी का नाम भी नहीं है, उम्मीदवार जो होंगे वो उन्हें अब पहले बताना पड़ेगा लोगों को कि मेरा सिंबल ये है, लेकिन भाजपा को नहीं बताना पड़ेगा कि मेरा सिंबल ये है, उसको सबको पता है कि क्या सिंबल है। अब ऐसे में इनके लिए एक साथ कई चुनौतियां हो गई है। तो इसमें जैसा लग रहा है कि ये उपचुनाव में Uddhav Thackeray की बुरी तरह से हार होने वाली।
हार होने वाली है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया समझाने के।
धन्यवाद।
तो शिवसेना के चुनाव चिन्ह और नाम को लेकर उद्धव और शिंदे कैंप के बीच जंग जारी है। उपचुनाव के लिए Uddhav Thackeray ने चुनाव आयोग को तीन नाम और तीन निशान के विकल्प दिए हैं, जिसमें निशान में त्रिशूल, उगता हुआ सूरज और मशाल है। नाम शिवसेना बाला साहब ठाकरे, शिवसेना बाला साहब प्रबोधनकर ठाकरे, शिवसेना Uddhav Balasaheb Thackeray है। तो वहीं अंदरूनी सूत्रों का कहना है कि शिंदे कैंप ने आगामी उपचुनाव के लिए तुरही, गदा और तलवार को चुनाव चिन्ह के रूप में शॉर्टलिस्ट किया है। अब देखना होगा उपचुनाव के पहले चुनाव आयोग की तरफ से क्या बड़ा फैसला लिया जाता है और इसका असर उपचुनाव में कैसा होगा। आज के हमारे शो में फिलहाल इतना ही। कल एक बार फिर से महाराष्ट्र से जुड़ी बड़ी खबर के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।